सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महा ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर जरूर करें। तो हम आपके सामने लेकर आए हैं एक और पत्र श्री श्रावण शिव महापुराण की कथा से, जिस पत्र में सबसे पहले ही जिन माता ने पत्र लिखा और कहा कि गुरुजी तेरह वर्ष से अधिक हो गए थे, मुझे संतान प्राप्ति नहीं हो पाई, लेकिन दुनिया की सारी गाली, सारे ताने एक तरफ और बिना बच्चे की माँ यानी कि बिना संतान की माँ के ताने एक तरफ। यदि एक तरफ आप सारी दुनिया के ताने रख लो, सारी दुनिया की गालियाँ भी रख लो और उसके बाद एक तरफ बिन बच्चे की माँ की ताने रखोगे तो वो ताने भी ज़्यादा ही होंगे जिस माँ के बच्चा नहीं है। उसको इतना सुनना पड़ता है, इतना सुनना पड़ता है कि क्या बताऊं गुरुजी। पूजा करने बैठो तो भी लोग बोलते हैं तेरे तो बच्चा नहीं है, तू बांझ है, तू पूजा कैसे करेगी, पूजा में कैसे बैठेगी। इस प्रकार कई ताने पूरी ज़िंदगी सुनती रही गुरुजी। दस साल, ग्यारह साल, बारह साल सुनती रही। तेरह वर्षों तक मैं ये ताने सुनती रही, परेशान होती रही, मुझे संतान प्राप्ति नहीं हो पाई। हर एक जगह पर जाकर आई, मैं हर एक डॉक्टर को दिखा के आ चुकी थी, लेकिन फिर भी संतान नहीं हुई। तो इसके बाद हमारे ही पड़ोस में रहने वाली एक छोटी सी लड़की ने कहा कि चाची, शिव महापुराण की कथा आती है आस्था चैनल पर, कभी एक बजे आती है, कभी दो बजे आती है, आप उस कथा को क्यों नहीं सुनते? कहते हैं कि उस कथा को सुनने से वंश वृद्धि होती है, संतान की प्राप्ति होती है। तो मैंने भी सोच लिया जब सब उपाय कर लिए हैं तो एक बार ये भी करके देख लेती हूँ। तो टीवी के सामने जब कथा आई आपकी तो मैं आसन लगाकर बैठ गई। आसन लगाकर पूरे सात दिनों की कथा मैंने सुनी, प्रार्थना करी आसन लगाकर गुरुजी कि मुझे वंश वृद्धि संतान प्राप्ति हो जाए। लेकिन उसके बाद भी मेरी मेरी उसके बाद भी मेरी मनोकामना पूर्ण नहीं हुई। आसन लगाकर कथा सुनने के बाद भी मेरी मनोकामना पूर्ण नहीं हो पाई। तो आपने कहा था गुरुजी कि किसी एक पंडाल में आकर अपनी मनोकामना बोल कर जाना, बाबा सुनेंगे जरूर तुम्हारी मनोकामना। तो रायपुर में कथा होने वाली थी गुरुजी मेरे पास में ही। मैंने सोचा कि क्यों ना इस कथा पंडाल में जाकर अपनी अर्जी भोले बाबा को लगा कर आ जाऊं। और इसके बाद गुरुजी मैं कथा पंडाल में गई, लेकिन मुझे जगह नहीं मिल सकी कथा पंडाल में बैठने की। तो एक नाली के पास में ही, ज़्यादा जगह न होने की वजह से एक नाली के पास में ही मैंने पन्नी बिछाकर वहीं पर बैठकर कथा सुनी। कथा सुनी और संकल्प ले लिया कि मुझे पशुपति व्रत करना है, सफ़ेद आंकड़े की जड़ को बांधना है और प्रतिदिन शिव जी पर एक कलश जल tumrukeshwermahadev के नाम से समर्पित करना है। मैंने कथा में बाबा से मनोकामना करी और पशुपति व्रत का संकल्प लिया, पशुपति व्रत किया पूरी श्रद्धा के साथ। पांच सोमवार वाला व्रत, सफ़ेद आंकड़े की जड़ इक्कीस बार tumrukeshwermahadev का नाम लेकर अपनी कमर में बांधी और इसके साथ ही प्रतिदिन एक कलश जल शिव जी पर समर्पित करती रही। उस कथा पंडाल में जाने के बाद गुरुजी शिव जी ने मेरी सुनी, मेरी सुनी गोद भरी और तेरह वर्षों बाद मुझे संतान की प्राप्ति हो गई। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर।